नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में आंधी तूफान, आकाशीय बिजली से बारह की मौत। झारखंड में मौसम की जानलेवा बेरुखी सामने आ रही है। झारखंड के अलग अलग हिस्सों में बीते दो दिनों के दौरान आकाशीय बिजली की चपेट में आने से कम से कम बारह लोगों की मौत हो गई। एक अधिकारी ने शनिवार को बताया है कि धनबाद जिले के बरड़वा इलाके में आकाशीय बिजली की चपेट में आने से एक महिला और उसकी बेटी की मौत हो गई, जबकि शुक्रवार को जमशेदपुर के बरहागौर और गुमला जिले के चिरोडीह में दो लोगों की मौत हो गई। मौसम विभाग के मुताबिक झारखंड में अगले 24 घंटे के दौरान कुछ जगहों पर हल्की बारिश हो सकती है। हालांकि इसके बाद से तापमान बढ़ना शुरू होगा। आकाशीय बिजली की चपेट में आने से बृहस्पतिवार को सात लोगों की मौत हो गई थी, जिसमें चतरा, हजारीबाग, रांची, बोकारो और खूंटी जिले में एक एक व्यक्ति और पलामू के हुसैनाबाद में दो लोगों की मौत हुई थी। वहीं लोहरदगा में भी एक व्यक्ति की मौत होने की सूचना है। राज्य आपदा प्रबंधन विभाग के एक अधिकारी ने कहा है कि मारे गए लोगों के परिजनों को मुआवजा के भुगतान के लिए संबंधित जिला को हताहतों की संख्या का सत्यापन करने के लिए कहा गया है। 30 मई से चलेगा भाजपा का जनसंपर्क अभियान। भारतीय जनता पार्टी झारखंड में चुनाव की तैयारी में जुट गई है। 30 मई से पार्टी जनसंपर्क अभियान शुरू करने जा रही है। इसे लेकर बैठक में रणनीति बनाई गई। बता दें, 30 मई से झारखंड में भारतीय जनता पार्टी का व्यापक प्रचार प्रसार अभियान चलाया जाएगा। इसका मकसद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन कल्याणकारी योजनाओं को जनसंपर्क अभियान के माध्यम से हर घर तक पहुंचाना है। इसके जरिए संदेश लेना है कि देश की जनता न सिर्फ केंद्र में बल्कि राज्य में भी हर बार भाजपा सरकार बनाए। बता दें, झारखंड बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि 30 मई 2023 से लेकर 30 जून 2023 तक चलने वाले जनसंपर्क अभियान में भाजपा के कार्यकर्ता बढ़ चढ़कर हिस्सा लें और समाज के अंतिम व्यक्ति तक जाकर प्रधानमंत्री और केंद्र सरकार के जन कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी दे। नीति आयोग में बोले Cm Hemant, एमएसएमई में अधिकतम 40 प्रतिशत की जा रही सब्सिडी। झारखंड में पिछले तीन वर्षों में विकास की गति में काफ़ी तेजी आई है। झारखंड में आधारभूत संरचना के क्षेत्र में निवेश की असीम संभावनाएं हैं और सरकार इस दिशा में निरंतर प्रयास कर रही है। प्रधानमंत्री से आग्रह है कि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के सिद्धांतों को धरातल पर उतारते हुए झारखंड को उचित सहयोग प्रदान किया जाए ताकि विकसित भारत की परिकल्पना को साकार करने में झारखंड भी अपनी भागीदारी दर्ज करा सके। ये बातें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कही है। बता दें, मुख्यमंत्री नई दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित नीति आयोग की शासी परिषद की आठवीं बैठक में बोल रहे थे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि पिछले वर्षों में राज्य सरकार द्वारा समाज के अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति तक मूलभूत सुविधाओं को पहुंचाने को लेकर महत्वपूर्ण प्रयास किए गए। मैं इस बैठक में उपस्थित सभी सदस्यों को विश्वास दिलाना चाहता हूं कि झारखंड देश के साथ कंधे से कंधा मिलाकर कार्य करने को लेकर सदैव तत्पर रहा है एवं आगे भी रहेगा।
Jharkhand में आज से बढ़ सकती है गर्मी। राजधानी समेत Jharkhand में रविवार से गर्मी बढ़ सकती है। आसमान में छाए बादल अब छटेंगे और गर्म हवा का रुख भी Jharkhand की ओर होगा। 30 और 31 मई को हल्के बादल छा सकते हैं, लेकिन 1 जून से गर्मी बढ़ेगी। राज्य में अगले चार दिनों के दौरान दो से तीन डिग्री अधिकतम तापमान में वृद्धि होने की संभावना व्यक्त की गई। राज्य में पिछले 24 घंटे के दौरान लगभग सभी हिस्सों में बारिश हुई। बोकारो थर्मल में बावन पॉइंट चार मिलीमीटर बारिश हुई। यहाँ सबसे तेज चौंसठ पॉइंट सात किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चली है। वहीं धनबाद में अड़तीस पॉइंट चार मिलीमीटर, जामताड़ा में सत्ताईस पॉइंट चार मिलीमीटर, चंद्रपुरा में बाईस मिलीमीटर, हजारीबाग में इक्कीस पॉइंट पाँच मिलीमीटर, Ranchi के मांडर में बीस पॉइंट चार मिलीमीटर, गुमला में दस मिलीमीटर समेत पूरे राज्य में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हुई है। एक जून से कांग्रेस आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन। Ranchi जिला ग्रामीण कांग्रेस कमेटी की बैठक जिला अध्यक्ष डॉक्टर राकेश किरण महतो की अध्यक्षता में संपन्न हुई। बैठक में निर्णय लिया गया कि गांव पंचायत से लेकर प्रखंड व जिला स्तर तक आम लोगों की समस्याओं के समाधान के लिए एक जून से कांग्रेस आपके द्वार कार्यक्रम के तहत जन समस्या समाधान शिविर लगाया जाएगा। इसके माध्यम से आम लोगों की समस्याओं के निराकरण के सार्थक प्रयास किए जाएंगे। बैठक में डिजिटल सदस्यता अभियान को तेज करने एवं अधिक से अधिक लोगों को सदस्य बनाकर कांग्रेस पार्टी से जोड़ने का निर्णय लिया गया। साथ ही यह भी निर्णय लिया गया है कि पुराने वरिष्ठ और समर्पित कांग्रेस जनों को सम्मानित किया जाएगा। इसके लिए प्रखंड, मंडल, जिला प्रभारी और स्वयं जिला अध्यक्ष प्रखंडों का दौरा करेंगे। बैठक में सभी प्रखंड व मंडल क्षेत्र के जिला प्रभारियों की भी घोषणा की गई और सभी नवनियुक्त मंडल अध्यक्षगण को माला पहनाकर स्वागत किया गया। गढ़वा में पत्नी ने बीडीओ पति को प्रखंड कार्यालय के बाहर पीटा। Jharkhand के गढ़वा जिले में प्रखंड विकास पदाधिकारी श्रवण राम ने शनिवार को अपनी पत्नी प्रीति कुमारी के विरुद्ध थाने में मामला दर्ज कराया है। श्रवण राम ने पत्नी प्रीति कुमारी पर प्रखंड कार्यालय पहुंच मारपीट करने, सरकारी कार्य में बाधा पहुंचाने व सरकारी दस्तावेज फाड़ने का आरोप लगाया। पुलिस ने श्रवण राम के आवेदन पर प्रीति कुमारी के विरुद्ध मामला दर्ज कर अनुसंधान में जुट गई। श्रवण राम ने थाने को दिए आवेदन में लिखा है कि पति पत्नी के बीच न्यायालय में कई मामले चल रहे हैं। श्रवण राम ने आगे बताया है कि वह कार्यशाला से बाहर निकल रहा था, तभी पत्नी प्रीति कुमारी ने आकर मारपीट की और सरकारी दस्तावेज फाड़ दिए। उस समय कार्यालय में करीब 200 कार्यालय कर्मी, पंचायत प्रतिनिधि व ग्रामीण उपस्थित थे, जिनके समक्ष प्रीति कुमारी ने मारपीट की, जिससे मैं काफ़ी शर्मिंदा हूँ। जोड़ घटाव के प्रश्नों में उलझ रहे Jharkhand के बच्चे। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले एक तिहाई से अधिक बच्चे गणित में कमजोर हैं। हाल ही में राज्य सरकार की ओर से बुनियादी साक्षरता और बुनियादी गणितीय क्षमता को लेकर कराए गए सर्वे में यह बात सामने आई है।
निपुण भारत मिशन के तहत यह अध्ययन राज्य के दो हज़ार उनसठ स्कूलों के चौंतीस हज़ार सात सौ पैंतालीस बच्चों के बीच स्वयंसेवी संस्थाओं के माध्यम से कराया गया। स्कूलों में कराए गए बुनियादी साक्षरता और संख्या ज्ञान 2022 सर्वेक्षण की रिपोर्ट के अनुसार सरकारी स्कूलों में कक्षा दो के चौंतीस प्रतिशत बच्चे अपनी कक्षा के अनुरूप जोड़ के आधे हिसाब हल नहीं कर पाते। वहीं इसी तरह चौवालीस प्रतिशत बच्चे घटाव के आधे हिसाब नहीं बना पाते। इसी तरह दूसरी कक्षा के नब्बे प्रतिशत बच्चे कक्षा एक के स्तर के जोड़ के आधे से अधिक प्रश्न तो हल कर लेते हैं, लेकिन अपनी कक्षा दो के स्तर के लेवल छियासठ प्रतिशत बच्चे ही आधे से अधिक प्रश्न हल कर पाते हैं। एक हज़ार करोड़ के अवैध खनन मामले में फरार दाहू यादव के पिता से छह घंटे तक पूछताछ। Jharkhand में संताल परगना के क्षेत्र में एक हज़ार करोड़ के अवैध खनन मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी की टीम ने साहिबगंज निवासी दाहू यादव के पिता पशुपति यादव से शनिवार को पूछताछ की। पशुपति यादव Ranchi के होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में बंद हैं। ईडी के तीन सदस्यीय टीम ने सेंट्रल जेल में ही पशुपति यादव से छह घंटे तक पूछताछ की। टीम ने दाहू यादव की संपत्तियों और सहयोगियों के बारे में भी उसके पिता से जानकारी ली। अब ईडी आगे की कार्रवाई करेगी। ईडी के अधिकारी रविवार को भी सेंट्रल जेल जाएंगे और पशुपति यादव से पूछताछ करेंगे। बता दें, अवैध खनन का आरोपी राजेश यादव उर्फ दाहू यादव फिलहाल फरार हैं। उसका गिरफ्तारी वारंट भी जारी है, लेकिन उसका कहीं पता नहीं चल पा रहा है। तेरहवीं हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष हॉकी चैंपियनशिप 2023 के लिए 30 खिलाड़ियों का चयन। तेरहवीं हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन 12 से 21 जून तक उड़ीसा के राउरकेला में किया जाएगा। इस चैंपियनशिप में भाग लेने के लिए Jharkhand पुरुष टीम के गठन के लिए शनिवार को AstroTurf hockey stadium Bariatu girls high school में चयन ट्रायल आयोजन किया गया। पलामू में दो टीपीसी उग्रवादी गिरफ्तार। पलामू पुलिस को उग्रवादियों के खिलाफ बड़ी सफलता मिली है। जिले के पड़वा थाना क्षेत्र के माधुरी जंगल से पुलिस ने उग्रवादी संगठन टीपीसी के दो सक्रिय सदस्य नकुल सिंह और सुरेंद्र सिंह को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तारी के बाद दोनों को जेल भेज दिया गया है।